तो आज हम बात करने वाले हैं मेरे एक पुराने Simpex के Flash के बारे में। इस Flash को मैंने बहुत सालों तक यूज़ किया है। अभी इसकी हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, या टूट गया है, फूट गया है, लेकिन इसने मेरा बहुत साथ दिया है। मेरे को ये Flash बहुत ज़्यादा पसंद है। मैंने इसको कुछ पंद्रह सौ या पच्चीस सौ रुपये के बीच में ख़रीदा था। इस Flash को मैंने कम से कम छः सात साल यूज़ किया है। अभी आप नीचे से देख सकते हो ये थोड़ा सा टूट गया है, लेकिन अभी भी ये कभी कभी काम करता है। मतलब ये सब उसके मूड के ऊपर है। अगर इसका मूड अच्छा रहेगा तो ये काम करता है, अगर इसका मूड नहीं है तो फिर ये काम नहीं करता है। सही Flash है यार ये। अगर तुम्हारे पास कोई Flash नहीं है और तुम एक पहला Flash खरीदना चाहते हो जिंदगी में, तो फिर ये Flash तुम खरीद सकते हो कि ये कैसे टूट गया, इधर से हिल रहा है। कभी कभी मेरे को डर लगता है इस Flash को शूट में लेके जाने के लिए, क्योंकि मुझे लगता है कि मैं अगर फोटो शूट अगर कुछ कर रहा हूँ और क्लाइंट मेरे सामने है और मैं कैमरे को टेढ़ा कर दूंगा तो ये Flash उसके सामने गिर जाएगा और उसकी नज़रों में मैं भी गिर जाऊंगा। बट मैं इस Flash को घर पे ही रखता हूँ, कभी कभी इस्तेमाल भी करता हूँ स्लेव मोड पे डाल के। और ये Flash अभी फिलहाल ऑन नहीं हो रहा है, कभी कभी ऑन होता है। बट इसके अंदर तीन मोड्स है। एक है एम मोड यानी कि मैनुअल मोड, एक है एस वन यानी कि स्लेव वन, और एक है एस टू यानी कि स्लेव टू। तो ये देखिए इसके ऊपर एक अच्छा सा स्टिकर चिपकाया था, लेकिन वो इतने सालों के बाद टूट गया है। और Flash का नाम है Simpex V T five three one speed light. और मुझे ये Flash काफी पसंद है और काफी अच्छा Flash है। मतलब इसमें कुछ बुराई ऐसी खास तो है नहीं। ये Flash बहुत पुराना हो गया है बट ये अभी भी सही है। और इसकी एक और अच्छी बात यह है कि जो कि हर Flash की अच्छी बात होती है कि वो कोई भी डिग्री में घूम सकता है, और ये भी वैसे ही घूम रहा है। और अगर आपको साइड से लाइट देनी है, लेफ्ट साइड से या राइट साइड से, तो आप इसको घुमा के उस साइड से लाइट दे सकते हो। मेरे को सिर्फ Simpex flash के बारे में एक ही चीज अच्छी नहीं लगती कि ये Flash जो है वो चाइना में बनता है। और मैं इंडिया के अच्छे बिजनेसमैन लोगों को कहना चाहता हूँ कि तुम लोग प्लीज इंडिया में अच्छा Flash बनाओ, तो हम लोगों को चाइना से नहीं खरीदना पड़ेगा। ये है उसके mode M, S one, S two और एक पावर। तो इसमें से आप जो प्लस माइनस के बटन है वहां से आप उसकी पावर कम ज्यादा कर सकते हो, टेस्ट से टेस्ट कर सकते हो। यहाँ पे चार डबल ए बैटरीज जाती है जो कि रिचार्जेबल भी हो सकती है, या फिर आप ड्यूरासेल भी डाल सकते हो। कोई कोई फ्लैशेस में ड्यूरासेल की बैटरीज नहीं चलती है, बट इसमें तो सही चलती है। और ये देखिए एक प्लस एक माइनस एक प्लस एक माइनस, ऐसे करके आप चार सेल इसके अंदर डाल सकते हो। और इस Flash के अंदर अगर आप एक बार सेल डालते हो तो वो पूरा दिन चलता है। बाकी सब तो सही है, इसकी क्वालिटी भी अच्छी है। ये देखिए इसके ऊपर जब भी आप बेंड करते हो तो दिखता है कि कितने डिग्रीज का बेंड है, पैंतालीस, साठ, पचहत्तर और नब्बे नहीं लिखा हुआ है, बट आपको समझ जाता है कि वो नब्बे है। और तो इस Flash में बताने जैसी कोई चीज़ नहीं है, सही Flash है। अगर आपको ये Flash लेना है तो आप ले सकते हो। अगर आपका फर्स्ट Flash आपके पास है नहीं तो ये आपका फर्स्ट Flash बन सकता है।